Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Kaushal and now watching programmer आज हम लोग जिस सेक्शन को देखने जा रहे हैं इसमें देखेंगे कि JavaScript के थ्रू अगर हमें एक EDITOR बनाना हो और फाइल एक्सेस करके अगर हमें JavaScript, HTML, CSS का यूज़ करके तो हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको एक फ़ाइल पे क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, फोल्डर क्रिएट किया, वहाँ पर एक फ़ाइल बनाते हैं या इसको ओपन कर लेते हैं सीधे वी एस कोड में। और यहाँ पे चल के हम क्या करेंगे, एक फ़ाइल क्रिएट करेंगे। और ये जो वीडियोज़ हैं आप लोग इसको ज़रूर चेकआउट करिएगा और शेयर ज़रूर करिए अपने दोस्तों से। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा वीडियो को, चैनल को। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए ज़रा, सबसे पहले क्या करना है, EDITOR पे आएंगे और यहाँ पर एक फ़ाइल क्रिएट करेंगे, ठीक है। फाइल क्रिएट करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे एक फाइल पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर बनाते हैं इंडेक्स डॉट एंटर किया, यहाँ पर हमारी फाइल तैयार हो गई।
तैयार किया टोटल हमें चार।
करना क्या है, करना यह है कि एक EDITOR बनाना है और EDITOR में हम लोग JavaScript में फाइल एपीआई को हम एक्सेस करेंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, इसको ध्यान से देखिएगा। EDITOR, EDITOR in JavaScript, एक मिनी प्रोजेक्ट की तरह यूज़ होने वाला है ये। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने कि सेंटर टैग लगाया, डेटा को मैं अलाइन करता हूँ सेंटर, और यहाँ पर मैंने क्या किया, एक टेक्स्ट एरिया बना दिया, टेक्स्ट एरिया, और टेक्स्ट एरिया के अंदर हमने यहाँ पे रोज़ रखा और रो रख दिया मैंने, अ, फोर्टी एंड, uh, कॉल्स होंगे, कॉल्स मैंने रख दिया टू हंड्रेड। मुझे क्योंकि इसकी साइज़ एक इंक्रीज़ करनी थी तो मैंने यहाँ पर ये कर लिया और यहाँ पर लगा दिया एक बी आर टैग जिससे न्यू लाइन आ जाए। तो सबसे पहला काम क्या करते हैं, इसको हम रन करा के देखते हैं इतने से क्या हो रहा है। तो लाइव सर्वर पे गए और हमें यहाँ पे देखेगा स्ट्रक्चर यहाँ पर क्रिएट होगा, दिखेगा। ये मेरा लाइव सर्वर स्टार्ट हुआ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक text editor स्टार्ट हो गया, ये देखिए। तो मैं देखता हूँ ये क्या जूम है, हाँ बिल्कुल जूम है, इस वजह से ऐसा दिख रहा है। तो ये देखिए आपका टेक्स्ट एरिया एक EDITOR स्टार्ट हो गया और यहाँ पर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, ठीक। बट करना क्या है, करना यह है text editor बनाना है तो इसमें मैं डेटा लिखूँ और यहाँ पर एक बटन कुछ चाहिए। तो मैंने पे क्या किया, यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे लगाया बटन और ऑन क्लिक पे मैंने बोला कि फाइल इसको एक ओपन करने के लिए बनाना है, तो ओपन फाइल एंड ये रख दिया ओपन, इसका नाम रख दिया ओपन, ठीक है। एक बटन ये बना लिया एंड then इसी तरीके से एक और बना लेते हैं जिसका नाम रख देते हैं Save फाइल, ठीक है, और इसका नाम रख देते हैं सेव। दो बटन बना लिया, चेकआउट करते हैं जरा, देखिए यहाँ पर दो बटन तैयार हो गए, ओपन और सेव नाम का। अब करना ये है कि ये दो बटन हैं, इन बटन पे क्लिक करें तो ओपन हो जाए, बॉक्स खुल जाए, और इन बटन पे क्लिक करें तो फाइल को जो मैं यहाँ डेटा रखूँ वो डेटा जा करके एक फाइल में जो फाइल का नाम दे उस नाम से सेव हो जाए। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये Notepad जैसा ही EDITOR बन रहा है, मतलब हम फाइल को यहाँ पर किसी भी फाइल को ओपन करके यहाँ पर कंटेंट डिस्प्ले कराएंगे और जब फाइल पे सेव पे बटन पे क्लिक करेंगे तो जो यहाँ पर कंटेंट मैंने लिखा है उस फाइल को उस एक्सटेंशन के अकॉर्डिंग मैं क्या कर सकता हूँ, सेव कर सकता हूँ। ये हमें देखना है।
तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, यहाँ तक हमारा जो लेआउट था ये डिज़ाइन हो गया। अब करना ये है कि पहले तो कंटेंट मुझे यहाँ से लेना है, तो मुझे एक आईडी देनी पड़ेगी और इसका नाम रख दिया कंटेंट, कंटेंट्स रख देते हैं और इसका नेम भी रख देते हैं सेम कंटेंट्स रख दिया। और ये हमारा एक लेआउट यहाँ तक हमारा स्टार्ट हो गया। अ, अभी देखते हैं डेटा क्या हो रहा है, कुछ इस तरीके से डिस्प्ले हो रहा है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली में ये सारा डेटा था वो यहाँ पे आ रहा था। पेज रिफ्रेश करते हैं, ओके क्या हो रहा है, अच्छा कंटेंट्स नाम का ऑलरेडी यहाँ पर है, तो ओके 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 हम्म, अब देख सकते हैं बटन आपके पास है और कुछ इस तरीके से इसको कंटेंट्स ही रखते हैं तो क्या होगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, सही है। यानी हमारा यहाँ डेटा हो गया। ओपन करेंगे, सेव पे करेंगे, यहाँ पे एरर थी इस वजह से ये एरर आ रही थी। चलिए भाई, यहाँ तक होने के बाद अब हमें क्या करना है, एक स्टाइल शीट बनानी है। एक थोड़ा सा CSS लगा लेते हैं, कुछ खास नहीं करना है, बस यहाँ पर style dot C S S add करेंगे और स्टाइल डॉट CSS के अंदर आने के बाद सबसे पहला मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे, अ, देखते हैं पहले तो ये मार्जिन वगैरह आ रहा है तो मार्जिन रहने देते हैं। हम टेक्स्ट एरिया को ही पहले सबसे पहले क्या करते हैं, टेक्स्ट एरिया को डिज़ाइन कर लेते हैं। डिज़ाइन करने के लिए मैंने क्या बोला, टेक्स्ट एरिया हमारा EDITOR है, इसमें क्या किया मैंने बोला कि जो भी यहाँ पर लिखा जाए उसका जो कलर हो, जो भी डेटा लिखा जाए उसका जो कलर हो बाय डिफ़ॉल्ट ब्लू कलर से आए, यानी जो भी डेटा हमें दिखाई दे इसमें, देखिए ज़रा यहाँ पर अभी तो कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि हमने लिंक लगाया नहीं है, तो एक काम करते हैं इसको अटैच कर लेते हैं। कैसे अटैच करेंगे, यहाँ पर जाएंगे link tag rel, okay rel and style sheet H R E F, और यहाँ पे बोला dot slash style dot C S S, तो मैंने यहाँ पे क्या कर लिया, ये बंद कर दिया, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिंक क्रिएट हो चुका है और आप देख सकते हैं डेटा जो दिख रहा है इसमें वो कैसा दिख रहा है, ब्लू कलर से दिख रहा है, ठीक है। अब मुझे और क्या करना है, ये सिंपल सा है, यहाँ पे मैंने कलर दे दिया, फिर मैं यहाँ पर लगाता हूँ फॉन्ट, थोड़ी साइज ज़्यादा रहे, दिखता रहे, तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, लार्जर रख दिया। अभी क्या होगा, डेटा कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है तो आप यहाँ पे सीधे क्या कर सकते हैं, सीधे फाइल दे सकते हैं। मैंने बोला ट्वेंटी पी एक्स, ठीक है। डेटा कुछ इतना इस तरीके से दिखेगा, कुछ इस तरीके से हमारा रिकॉर्ड दिखाई देगा। क्लियर। अब हमें करना क्या है, करना यह है कि जो भी ये डेटा है, साथ ही साथ मैं क्या करना चाह रहा हूँ कि फॉन्ट के साथ साथ मैं इसमें फॉन्ट फैमिली भी ऐड करना चाहता हूँ कि मतलब जो डेटा दिखे वो कैसा दिखे। तो मैंने बोला हम्म, चलिए इसको ऐड कर लेते हैं। अभी क्या डेटा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है, क्लियर। साथ ही साथ इसको थोड़ा बोल्ड कर देते हैं, डेटा मुझे बोल्ड पे फॉर्म में चाहिए, तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, फॉन्ट डेट डैश वेट, और वेट में मैंने क्या कर दिया, 500 कर दिया, थोड़ा सा डेटा बोल्ड फॉर्म में दिखे इसलिए, क्लियर। इसके बाद क्या करेंगे, कुछ चीज़ें हमें डिज़ाइन करते चले जाना है, जैसे कि हमें ये डेटा कंटेंट वैसा दिखाई दे इसलिए बोल रहे हैं। अब करना ये है, यहाँ तक तो हो गया, फॉन्ट भी हो गया, बॉर्डर दे देते हैं, इसके चारों तरफ एक बॉर्डर सेट कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा, बॉर्डर, बॉर्डर, और बॉर्डर में मैंने बोला 2 पिक्सल डैश्ड डैश्ड एंड जो भी कलर देना चाहें, तो हमने यहाँ पर कलर दिया ग्रीन, मान लो ये मैंने एक कलर दे दिया, या दे देते हैं येलो, जो भी आप येलो ग्रीन दे देते हैं। अब आप देखिएगा ज़रा, इसके चारों तरफ एक बॉर्डर सेट होना चाहिए। ये देखिए आपके चारों तरफ इसके क्या हो गया, डॉटेड फॉर्म में एक बॉर्डर सेट हो गया। तो कुछ इस तरीके से हमें दिख रहा है, ठीक है। डेटा काफ़ी बड़ा है, एक काम करते हैं, यहाँ पे आते हैं, ये जो साइज़ है 40, मैं इसको क्या कर देता हूँ 30 कर देता हूँ, और 200 की बजाय इसको कर देते हैं 150। रो एंड कॉल्स, तो ये देखिए ज़रा मेरा जो साइज़ है वो थोड़ा सा चेंज हो गया। हाँ, ये मुझे डेटा यहाँ तक दिख रहा है, ऐसा कुछ। तो फॉर्मेट दे सकते हैं या फिर हम सीधे स्टाइल पे ही सीधे चेंज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सीधे बोल दिया विड्थ 90 वी एच, मतलब जितना विजुअल डिस्प्ले है उतना ही हमें दिखाई देता है। ये देखिए 90 पिक्सल ये आपको यहाँ पर दिख रहा है। अब आप इसको जैसे चाहें, अगर आप डिव में रख कर करना चाहते हैं तो डिव से भी आप इसको हैंडल कर सकते हैं, अदरवाइज आप इस तरीके से भी परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो विड्थ हमने दे दिया, तो ऐसे ही हाइट भी दे सकते हैं, ठीक है। तो विड्थ हो गया। अब यहाँ पे हाइट कोई नहीं, मुझे रिकॉर्ड से मतलब है, हम लोगों को इसको देखने से मतलब है कि स्ट्रक्चर कैसा दिख रहा है, बस ये हमें ध्यान रखना है कि ऐसा कुछ फॉर्मेट हमारा डिज़ाइन हो रहा है, क्लियर। इस डेटा को हमें सेव करना है, ठीक है। मैं चाहता हूँ इस डेटा को सेव करें यहाँ पर। अब बात आती है कि ये तो हो गया, अब आइए ज़रा बटन पे। तो मैंने बोला बटन को क्या करना है, डिज़ाइन करना है, और बटन को डिज़ाइन करते समय मैंने बोला बटन को मैंने यहाँ पर दिया background colour, background colour green and colour दे दिया जो डेटा रहेगा इसके ऊपर कलर वाइट, ठीक है। एंड फॉन्ट डैश साइज ये मैंने दिया टू ई एम। अगर मैं ये करता हूँ तो क्या होगा, आप देख सकते हैं दो बटन तैयार हो गए, ओपन और सेव नाम के, क्लियर। अब मुझे करना ये था कि थोड़ा सा इसके ऊपर एक फॉर्मेट और देना है, और वो फॉर्मेट ये है, कि बॉर्डर रेडियस, बॉर्डर रेडियस रख दिया टेन पी एक्स, और अगर बॉर्डर रेडियस रखेंगे तो ये सर्कुलर फॉर्म में बटन हमारे सामने डिजाइन हो जाएगा, ठीक है। अब इन बटन्स पे क्या करना है, माउस ले जाने पर अगर हम कुछ करना चाहते हैं हवर पे तो ये करेंगे। खैर हम लोगों को CSS पे फोकस नहीं करना है ज़्यादा, हम लोग किस पे आते हैं, मेनली आते हैं डिज़ाइन की बजाय कोडिंग पे, ठीक है। तो वर्किंग जो है वो देखते हैं, अगर हमें चेंजेस करने हैं, कुछ और भी करना है तो कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर हमारी रिक्वायरमेंट ये है कि बटन के हावर पे ये इफेक्ट जो है चेंज हो जाए तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। देखिए मेनली CSS की क्लास, CSS का वीडियो तो है नहीं, बट फिर भी यहाँ पे बटन हावर, बटन के हावर पे ये जो कलर है वो वाइट हो जाए, वाइट हो जाए, और ये जो है वो ग्रीन हो जाए, ग्रीन हो जाए, और सब कुछ वही रखते हैं। तो पेज देख लेते हैं क्या होता है, कुछ होता है क्या? हाँ देख सकते हैं कंटेंट क्या हो, फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज हो रहा है। बस ये करना था, इतना हम लोगों ने तैयार कर लिया। अब करना ये है कि अगर मुझे फॉर्मेटिंग चाहिए, या मैं काम करता हूँ यहाँ पे जो स्टाइल है इसको मैं कर देता हूँ हंड्रेड हंड्रेड, तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर तैयार हो गया। क्लियर है? अभी क्या हो रहा है कि हमारा स्ट्रक्चर तैयार हो, इसको मुझे सेव करके देखना है। करते कैसे हैं, यहाँ से अब हम लोग JavaScript का कोड स्टार्ट करेंगे, और JavaScript के कोड के लिए या तो हम एक अलग फाइल बना के कर सकते हैं या फिर हम यहीं पर कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक अलग फाइल ना बना के यहीं पे स्क्रिप्ट का कोड लिखता हूँ, और यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे JavaScript का पार्ट, जो मेन फंक्शन पार्ट होगा, जो क्या करेगा, सेव और डिलीट का करेगा। अब यहाँ से वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा केयरफुली, क्योंकि अभी तक तो डिज़ाइन का पोर्शन था, लेकिन अब हमारा क्या स्टार्ट हो रहा है, मेन वर्किंग स्टार्ट होने जा रही है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, फाइल ओपन करना है। तो फाइल ओपन करने के लिए मैंने एक वेरिएबल बना लिया, उसका नाम रखा फाइल हैंडल, एक वेरिएबल हो गया। उसके बाद क्या किया, एक फंक्शन बनाया और उस फंक्शन का नाम रख दिया, हम्म, एक काम करते हैं ES6 फॉर्मेट ही सपोर्ट करते हैं, तो मैंने यहाँ पर कॉस्ट ओपन किया और यहाँ पर फाइल का नाम रखा ओपन फाइल, जिस नाम का फंक्शन वहाँ पे कॉल करना है उसी नाम का बना लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या किया, ओपन करने के बाद इज इक्वल टू लगाया, ब्रैकेट लगाएंगे और कुछ fat arrow operator, fat arrow function यहाँ पे यूज़ किया। और हमने क्या बोला कि मुझे जिस फाइल को ओपन करना है उसके लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है, उसका नाम है window dot show open file picker, ठीक है, ये फंक्शन होता है, ठीक है, पिकर नाम का फंक्शन होता है। अब ये करेगा क्या, जरा समझिए इसको। और एक काम करते हैं, जो फाइल ओपन हुई है उसका जो रिकॉर्ड है वो मैं यहाँ पर होल्ड कर लेता हूँ, ठीक है।
देखिएगा ध्यान से क्या होने जा रहा है। यानी यहाँ पर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन स्टार्ट हुआ जिसका नाम है window dot open show open file picker. अब ये करेगा क्या, इसको मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, सी एल जी कंसोल, यहाँ पर मैंने क्या बोला, फाइल हैंडल, इसको मैंने प्रिंट कराया। अभी आप देखिएगा जब मैं फंक्शन में क्लिक करूँगा तो क्या होगा, और यहाँ से मैं कंसोल पे देखिएगा क्या हो रहा है।
और आप यहाँ ओपन कर लेता हूँ।
तो सबसे पहले मैंने फाइल को ओपन किया इस तरीके से। ओके, ये फाइल थी, फाइल का नाम है ओपन फाइल। इस फंक्शन को कॉल करना है और इस फंक्शन को कॉल कहाँ करना है, हाँ ये तो गलत हो गया, on click, sorry sorry sorry, ये तो ठीक तो है। ओपन यहाँ पर किया और फाइल का नाम नहीं दिया तो कैसे होगा। चलो भाई अब ओपन करते हैं और देखते हैं यहाँ पर ये देखिए एक बॉक्स ओपन हुआ ओपन करने वाला। अब मैं जिस फाइल को सेलेक्ट करता हूँ, मान लो मैं यहाँ पर फाइल पे जाता हूँ और मैंने यहाँ पर क्या कर लिया, सपोज़ यहाँ पर गए और किसी भी फाइल को उठा लेते हैं। सपोज़ यहाँ से मान लो ये C S S dot T X T file को ओपन किया तो आप देख सकते हैं ये एक हमें प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है। क्या कह रहा है, प्रॉमिस। और प्रॉमिस के साथ साथ यानी ये हमें प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, फुलफिल भी कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी ऐसे फंक्शन को हम कॉल करेंगे तो फाइल हैंडल तो रिटर्न करेगा ही, ये प्रॉमिस रिटर्न करेगा। प्रॉमिस के लिए हम लोगों ने ये सिक्स में पढ़ा था कि इसको हमें असिंक बनाना पड़ेगा, असिंक्रोनस बनाना पड़ेगा फंक्शन को, ठीक है। और साथ ही साथ जब ऐसा होगा तो मुझे नहीं पता कितनी देर में रिकॉर्ड आएगा, तो मुझे क्या यूज़ करना पड़ेगा, अवेट फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा साथ में। तो ये ध्यान रखना है कि प्रॉमिस के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये प्रॉमिस समझने में आपको यहाँ पर हेल्प करेगा। तो ध्यान रखना है क्या कि यहाँ पर असिंक और अवेट लगाएंगे। अब करने क्या जा रहे हैं जरा देखिएगा, फिर से एक बार आते हैं, ओपन करते हैं फिर से, एंड अगेन इस बार मैंने क्या बोला कि कोई भी एक कोई फाइल उठा लेते हैं इंडेक्स डॉट एच टी एम एल, और आप देख सकते हैं यहाँ पर एक क्या रिटर्न हो रहा है, फाइल हैंडल, और इसमें देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं। तो एक काम करते हैं कि अगर मुझे ये सारा रिकॉर्ड आ रहा है, अभी आपने देखा था असिंक होने पर नहीं लगाया था तो ये एक रिटर्न कर रहा था प्रॉमिस। तो मैंने क्या बोला इसको कि इसमें डेटा बहुत सारा है, तो मैं क्या करता हूँ इसको डिस्ट्रक्चर कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से, और मैं पूरे डेटा को यहाँ पर हैंडल कर लेता हूँ। अब मैं अगर इसको प्रिंट कराता हूँ तो क्या होगा, चेक करिए ज़रा। फिर से काम करते हैं, यहाँ से गए और हमने यहाँ पर क्या किया, एक फाइल को ओपन किया। अब आप देखिए यहाँ पर ये पूरा स्ट्रक्चर हमें रिटर्न कर रहा है। टाइप क्या है, फाइल नाम क्या है ये, यानी इसमें इतनी सारी जानकारी है। और भी अगर डिटेल को देखोगे तो आप यहाँ देख सकते हो कि पूरी इन्फॉर्मेशन है। अब इसमें एक फंक्शन है, इसका नाम है गेट फाइल, यानी जो फाइल आई है उसका अगर नाम निकालना है या उसका कंटेंट निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, गेट फाइल पे जाना पड़ेगा। तो क्या करने वाले हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ तक का काम हो गया। अब करने क्या जा रहे हैं, करने ये जा रहे हैं कि जो कंटेंट लाए हैं वो जो फाइल मैंने सेलेक्ट करी है वो फाइल हैंडल में है सारी जानकारी, उसके कंटेंट को निकालना है। तो कंटेंट को निकालने के लिए मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल बनाया कॉन्स्ट नाम का, और यहाँ पर लिखा फाइल। फाइल का नाम पहले निकाल लेते हैं। और फाइल का नाम निकालने के लिए file handle dot get file नाम का फंक्शन है, अभी मैंने दिखाया था। तो गेट फाइल नाम का फंक्शन आ गया, और अगर मैं इस फाइल को अगर प्रिंट कराता हूँ तो आप देखिएगा क्या मिलेगा, फाइल का नाम मिलना चाहिए। चेक करते हैं फिर से, एक बार फिर से ओपन किया फाइल वही ओपन कर रहे हैं। अब आप देखिएगा प्रॉमिस तो रिटर्न कर ही रहा है। ओके, यहाँ पर भी मुझे लगाना पड़ेगा अवेट, क्योंकि रिकॉर्ड आने में टाइम टाइम लग सकता है। तो मैं क्या करता हूँ, यानी हर जगह पर मुझे अवेट यूज़ करना पड़ेगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए भाई, अब आप देख सकते हैं फाइल का नाम, उसका मॉडिफाइड डेटा, क्या क्या चीज़ें थी, वो पूरी जानकारी इसमें आ रही है। तो इसका मतलब मुझे फाइल का नाम मिल गया, क्या है, index dot H T M L. अब मुझे इसका कंटेंट चाहिए। कंटेंट निकालने के लिए यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, टेक्स्ट, यहाँ पर वर्किंग ये टाइप भी बता रहा है, सारा इसमें डेटा टेक्स्ट नाम के एट्रीब्यूट में पड़ा हुआ है। तो मैं क्या करूँगा, निकालने के लिए मैं क्या यूज़ करने जा रहा हूँ, कंटेंट निकालूंगा। कैसे, देखिए जरा, कंटेंट निकालने के लिए मैंने सीधा बोला const data is equal to, इस पर भी लगाओ अवेट, क्योंकि रीड करने में टाइम लग सकता है डेटा। तो फाइल डॉट गेट, या सीधे डायरेक्ट यूज़ करते हैं टेक्स्ट फंक्शन। तो ये क्या करेगा, डेटा ले आएगा। और अब मैं इस डेटा को अगर प्रिंट कराता हूँ तो आप यहाँ पर समझ जाएंगे कि क्या हो रहा है, ठीक है। इसी बाय इसीलिए मैं लाइन बाय लाइन करा रहा हूँ, तो बहुत ध्यान से देखना है और समझते जाना है हो क्या रहा है। फिर से मैंने ओपन किया, अब आप देखिए ये टेक्स्ट फाइल का वो जो फाइल थी उसका पूरा डेटा हमारे सामने आ गया। जो टेक्स्ट फाइल थी उसका पूरा डेटा हमारे पास आ चुका है, ठीक है। यानी बस यही काम तो करना है, यानी ये डेटा आ चुका है और इस डेटा को मुझे कहाँ डाल देना है, इस टेक्स्ट एरिया में डालना है। तो टेक्स्ट एरिया में डालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका जो नाम है, नाम क्या है, कंटेंट्स। तो मैं सीधा लिखूंगा contents, contents dot value is equal to data. अगर मैं ये करता हूँ तो देखते हैं क्या होगा, ठीक है। चलिए बहुत ध्यान से देखिएगा, हमारा काम शायद पहला फर्स्ट हो चुका है। और हम क्या करते हैं, सीधे इस फाइल को ओपन करते हैं। अब आप देख सकते हैं ये पूरा कंटेंट हमारे सामने आ चुका है। ये किस फाइल का कंटेंट था, जो फाइल अभी हमने ओपन करी, ठीक है। तो हमारा ओपन वाला काम तो परफेक्टली फाइन काम कर रहा है, ठीक है। आपने देखा क्या क्या किया मैंने। सबसे पहले मैंने फाइल को ओपन किया, सो फाइल पिकर, ये क्या करेगा, ओपन डायलॉग बॉक्स ओपन करेगा और यहाँ पर आपको असिंक फंक्शन है तो उसके साथ अवेट यूज होगा। और अवेट इसलिए क्योंकि टाइम लग सकता है ओपन होने में, तो वेट करे। और ये जो डेटा आ रहा है फाइल हैंडल में सारी इन्फॉर्मेशन है, टाइप है, उसका परमिशन है, उसका नाम है और सब कुछ है, इन्फॉर्मेशन इसमें है। तो हमने इसको फाइल को डिस्ट्रक्चर कर लिया कि डेटा इसमें सारा सारा आ जाए। फिर मैंने बोला कि फाइल हैंडल में से गेट फाइल, फाइल का नाम निकाला, इसमें भी अवेट करेंगे क्योंकि टाइम लग सकता है, तो फाइल का नाम यहाँ पे आ गया। फिर मैंने उस फाइल के थ्रू मैंने उसका डेटा निकाला टेक्स्ट के थ्रू और वो डेटा इसमें आ गया। इसमें भी हमने अवेट लगाया क्योंकि टाइम लग सकता है रीड होने में, तो आपको ध्यान रखना है कि अवेट यहाँ पर यूज हो रहा है। फिर जो डेटा आया मैंने उसको कहाँ डाल दिया, कंटेंट्स में। कंटेंट्स कौन है, टेक्स्ट एरिया है, तो टेक्स्ट एरिया में हमारा डेटा डिस्प्ले हो गया, ठीक है। यहाँ तक हमारा काम हो चुका है ओपन फाइल। अब बात आती है कि अगर मुझे डेटा को सेव करना है तो क्या करना है, तो उसको बहुत ध्यान से देखिएगा सेव वाला पार्ट। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कॉन्स्ट, कॉन्स्ट लिखा और यहाँ लिखा सेव फाइल नाम का फंक्शन बनाया। सीधी सी बात है ये भी असिंक्रोनस ही होगा, असिंक। तो हम लोग क्या करेंगे, असिंक असिंक हमने यूज़ किया और यहाँ पर मैं बोलता हूँ कि जो भी कंटेंट आया है वो जा कर के क्या हो जाए, सेव हो जाए। कौन सा कंटेंट, जो कंटेंट हम यहाँ से देख रहे हैं, दे रहे हैं, मतलब सेव फाइल में जो भी कंटेंट हो यहाँ से आएगा वो डेटा चला जाए। तो किसका कंटेंट, इस वाली फाइल का। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे डॉट वैल्यू। अगर मैं ये पास करता हूँ तो जो डेटा मैं जहाँ भेजूँगा वो यहाँ पर आएगा, और अगर मैं इसको प्रिंट कराता हूँ तो आपको यहाँ पर वैल्यू मिलती है। चलिए चेक करते हैं, स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर मैंने बोला कंटेंट, कंटेंट मैंने प्रिंट कराया। अब आप देख सकते हैं कि इससे क्या होने वाला है। चलिए देखिए, मैंने लिखा welcome in JS code, ठीक, और यहाँ पर मैंने क्या किया, फाइल को किया सेव। तो आप देख सकते हैं welcome in JS code हमारे पास डेटा आ गया। अब इसी डेटा को क्या करना है, मुझे उठा करके जब मैं यहाँ पे क्लिक करूँ ये डेटा जाकर क्या हो जाए, ये दिखाना नहीं है मुझे, इसको एक फाइल में सेव करना है, यानी सेव वाला बॉक्स खोलना है। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ तक का काम हमारा हो रहा है कि जो डेटा हम लिख रहे हैं टेक्स्ट बॉक्स में वो डेटा यहाँ पर आ गया। अब इसी डेटा को मुझे सेव करना है फाइल बना करके। बहुत ध्यान से देखिएगा, अब यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट शुरू होने जा रहा है। तो सबसे पहले क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम इसको हटाते हैं और सेव करने में कोई प्रॉब्लम आए ना आए इसलिए हम लोग इसके लिए क्या यूज़ कर लेते हैं, ट्राई एंड कैच, यानी एक्सेप्शन को हैंडल कर लेते हैं कि मान लो सेव करने में कोई दिक्कत आए, क्योंकि हार्ड डिस्क में हम सेव करने जा रहे हैं और हार्ड डिस्क में सेव करने के लिए फाइल को राइट परमिशन होना जरूरी है। तो फाइल डायरेक्ट राइट नहीं हो सकती, इसलिए हमें यहाँ पर परमिशंस को हैंडल करने के लिए हम थोड़ा सा यहाँ पे क्या यूज़ कर लें, ट्राई कैच। ट्राई और कैच क्या करता है, ट्राई और कैच जो है एक्सेप्शन को हैंडल करता है। तो जो भी एरर आएंगी, अगर यहाँ पर इसके बीच में कोई भी एरर आती है तो वो सीधे कहाँ चली जाए, कैच के पास, और कैच क्या करेगा, इस एरर को हैंडल करेगा। तो सबसे पहला मैं क्या करता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, और हम क्या करते हैं, सीधे एरर को प्रिंट करा देते हैं कि मान लो अगर कुछ आता है एरर तो वो भी एरर डॉट नेम प्रिंट करा देते हैं, मतलब उसकी एरर क्या है यहाँ पर पता चल जाएगी। ठीक है, चलिए भाई, अब करना यह है कि कंटेंट जो भी आएगा इसके अंदर करेंगे। तो ओपन करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक फंक्शन वेरिएबल बनाया था ना, ये क्या नाम था, फाइल हैंडल। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, file handle is equal to use करने वाला हूँ, और यहाँ पर यूज़ करूँगा अवेट, और यहाँ पे यूज़ करता हूँ window dot window dot show save file picker. ठीक है, याद रखना ये दो फंक्शन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं इससे क्या होता है। ठीक है, सबसे पहला काम इससे देखते हैं क्या होता है। अगर इस पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा, तो मैं देखता हूँ यहाँ पर मैंने क्या किया, फाइल पे क्लिक किया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये देखिए कौन सा फाइल ओपन हुआ, ये कौन सा डायलॉग है, सेव एज। और जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो कौन सी फाइल खुलती है, ये देखिए ओपन डायलॉग। इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है कि ओपन पर हम ओपन डायलॉग को खोल रहे हैं और स्पेस पे, और जो भी एरर आ रही है देखो यहाँ पर एक एरर भी जनरेट कर रहा है। ठीक है, तो मैं वहाँ पर हैंडल मैंने नहीं किया था, अब हम चाहें तो कर सकते हैं। और यहाँ पर ये जो एरर आई थी ना अबाउट एरर, ये इसकी वजह से आ रही थी कि जब किसी ने ओपन तो किया लेकिन कोई भी काम नहीं किया, तो देखिए यहाँ पर एक मैसेज आएगा अबाउट एरर। ठीक है, ये किसकी वजह से आ रहा है, जो हमने एरर डॉट नेम लिखा हुआ है कि टाइप ऑफ एरर बता दे, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पर ट्राई कैच लगाना वहाँ पर भी बेस्ट था, अगर हम चाहें तो वहाँ भी लगा सकते हैं इस तरीके से कि मान लो लगाना ये बेस्ट तरीका होगा, ठीक है। अब मुझे लगता है कि ये करना ही चाहिए सभी को कभी भी कोड जब आप लिखें तो ट्राई कैच ज़रूर लगाएं कि इनकेस अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो ये हैंडल कर ले, क्योंकि नहीं पता है कि कौन सी एरर आने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या यूज़ कर लिया, कैच, और कैच के अंदर पास किया एरर, एरर, और इसी एरर को हम क्या करते हैं, C L G control dot error, error को प्रिंट करा देते हैं। ये एरर को प्रिंट करा दिया। अब इससे क्या होगा, कम से कम अगर मान लीजिए इस तरीके से आपने ओपन किया और यहाँ पे आपने कैंसिल कर दिया, तो यहाँ पर ये देखो एरर आ रही है, the user aborted a request, इसका मतलब ये एरर आना ठीक था। तो एरर डॉट नेम भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, हमें एरर का नाम भी पता चल जाएगा। तो अगर आप पूरी एरर दिखाना चाहो तो ठीक है, अदरवाइज देखो यहाँ पर मैंने ओपन नहीं किया और सीधे कैंसिल कर दिया, तो आप देख सकते हैं मैसेज आ रहा है अबॉर्ट एरर, ठीक। तो चलिए भाई, ट्राई कैच इसलिए लगाया जाता है कि अगर किसी तरीके का एरर आए, ये हमारे लिए प्रिकॉशन है, प्रोग्रामर के लिए अच्छा होता है, ठीक है। तो आपको ट्राई कैच यूज़ करना चाहिए। चलिए भाई, अभी तक हमारा काम हो चुका है। अब आते हैं सेव वाले मेन वर्क पे। सेव, सेव वर्क क्या कहता है कि जो फाइल ओपन हुई है, जो डेटा आ रहा है, उस डेटा को हमें क्या करना है, सेव कर देना है, ठीक है। तो सेव करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले मुझे ये पता करना पड़ेगा कि जो कंटेंट आया है वो तो ठीक है, जिस नाम की फाइल बनाने जा रहे हैं वो फाइल राइटेबल है कि नहीं है, मतलब जिस फाइल को हम बनाने जा रहे हैं उसके लिए राइट परमिशन हैंडल करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर लिखा file handle dot create, create writable, create writable, create writable. अब क्वेश्चन ये बनता है ये क्या है, एक फंक्शन है जो एक फाइल हैंडल ओपन करेगा जिसका नाम होगा क्रिएट राइटेबल। इसको अवेट लगाते हैं और अवेट लगाने के बाद मैंने यहाँ पर क्या किया, कॉन्स्ट नाम का वेरिएबल बना लेते हैं, राइटेबल, राइटेबल, हम्म, चलो भाई, writable is equal to this. अब हुआ ये कि ये क्या करेगा, फाइल हैंडल जो फाइल हम सेव करने जा रहे हैं उस फाइल को पहले क्रिएट करेगा, राइटेबल यानी परमिशन सेट करेगा कि वो राइट हो सकती है, एंड देन आफ्टर दैट क्या करना है, जो राइटेबल डेटा आया है उसमें राइट करेंगे, ठीक है। राइट करने के लिए हमें सबसे पहले फिर वही अवेट लगाएंगे, जिससे कि ये जब तक राइट ना हो जाए तब तक ये रुका रहे और आगे ना बढ़े। तो राइटेबल डॉट राइट, राइट नाम का फंक्शन होगा, और राइट में क्या डेटा पास करेंगे, जो डेटा आया है। तो ये डेटा कहाँ से आया था, यहाँ से, तो इस डेटा को मैंने कॉपी किया और यहाँ पर हमने डाल दिया, ठीक है भाई। अब ये कंटेंट क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। और हमें पता है कि फाइल जब भी बनती है उसके बाद जब राइट परमिशन मैंने सेट कर दी, राइटेबल बना दिया, फिर हमने डेटा राइट कर दिया, कंटेंट ये राइट किया, इतनी देर तक वेट करेगा और जब हो जाए तो फाइल को क्या करना है, क्लोज भी करना है, लेकिन तब तक वेट करना है जब तक ये क्लोज ना हो जाए। तो इसलिए फिर यहाँ पर लगाया अवेट और हम क्या लिखेंगे, writable dot close, close function होगा यहाँ पे, और हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्लोज कर देंगे फाइल को।
अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यहाँ तक काम हो गया। अब आप बार बार देख रहे होंगे कि मैं अवेट का यूज़ कर रहा हूँ। क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि जब तक ये काम हो ना जाए, जब तक ये परफॉर्म ना हो जाए, तब तक ये रुका रहे, वेट करना जरूरी है। क्योंकि जब तक शो ओपन नहीं होगा, बॉक्स नहीं ओपन होगा, सेव बॉक्स नहीं ओपन होगा, तब तक राइटेबल बनाने का कोई मतलब नहीं है, राइटेबल नहीं होगा। जब तक राइटेबल नहीं होगा तब तक डेटा हम राइट नहीं कर सकते, क्योंकि बिना परमिशन के हम राइट कर नहीं सकते हैं। ठीक है, तो राइटेबल होना जरूरी है। उसके बाद जब राइटेबल हो गया तो देन उसके बाद उसको क्लोज करना भी जरूरी है, और जब तक क्लोज ना हो जब तक हमें बाहर नहीं आना चाहिए। तो ये काम हमारा यहाँ पे होने जा रहा है। अब आप देखिएगा इससे क्या होने वाला है। देखिए हमारा मैजिक यहाँ पे मेन स्टार्ट हो रहा है। अब आप देखिएगा क्या होने जा रहा है। मैंने यहाँ पे क्या लिखा, welcome in programmers bhava, bhava, ठीक है, ये मैसेज मैंने दिया और मैं इसको क्या करने जा रहा हूँ, सेव करने जा रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर एक सेव डायलॉग बॉक्स आया और मैंने क्या किया, इसको डेस्कटॉप पर एक फाइल बनाई, A B C dot T X T नाम की फाइल को मैंने सेव कर दिया। अब देखना यह है कि क्या A B C dot T X T file save हुई। हाँ, ये हो तो गई। अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो ज़रा देखिए यहाँ पर, ओके प्रॉब्लम है कुछ, इसका मतलब कुछ दिक्कत हुई है। और क्या दिक्कत हुई है, डेटा सेव तो नहीं हुआ है। हम्म, क्या प्रॉब्लम है, कोड हमें लगता है इसी वजह से किसी वजह चेंज हो गया था। सो फिर फाइल को हैंडल ओपन किया, राइटेबल, राइटेबल को मैंने राइट किया कंटेंट के साथ, जो कंटेंट आया था, और बाद में उसको फाइल को क्लोज किया। फिर से स्टार्ट करते हैं, इसी वजह से यहाँ पे एरर आ रही थी। फिर मैं लिखता हूँ वेलकम इन जे एस, ठीक, ये मैंने लिखा, करता हूँ सेव, और इस बार क्या करता हूँ, फाइल उसी नाम से सेव कर देता हूँ, A B C dot T X T नाम से। तो ये ओवरराइट के पूछेगा, यस मैं कर देता हूँ। और यहाँ देखते हैं क्या हो रहा है। A B C dot T X T file तो बन रही है लेकिन डेटा सेव नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है अभी देखते हैं। एक बार फिर से सेव करते हैं और यहाँ पे क्या कर दिया, A B C dot T X T, और ये मैंने डेस्कटॉप पर किया सेव। इस बार फिर वही एरर आ रही है। क्या एरर आ रही है कि लाइन नंबर 28। चलिए लाइन नंबर 28 देखते हैं। लाइन नंबर 28 कहाँ है, ये रही एरर, इस जगह दिखा रहा है। और प्रॉब्लम क्या बता रहा है, फाइल हैंडल की प्रॉब्लम बता रहा है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। ट्वेल्व डॉट राइट कंटेंट मैंने पास कर दिया, फाइल को बाद में क्लोज भी कर दिया, बिल्कुल सही है। और बाद में एरर को हमने दिखा भी दिया। तो गड़बड़ कहाँ पे है, गड़बड़ है कहाँ पे? ओके, एक काम करते हैं, यहाँ पे हम फाइल हैंडल ऑलरेडी ऊपर यूज़ हो रहा है, तो एक काम करते हैं, यहाँ पर एक वेरिएबल दूसरा बना लेते हैं हैंडल नाम का, और इसको कॉन्स्ट हैंडल। एक काम करते हैं, इसी हैंडल को हम यहाँ पर क्या करते हैं, यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, मतलब एक अलग वेरिएबल बना लेते हैं हैंडल, और हैंडल में क्या किया हमने, इस हैंडल से हमने फाइल को क्रिएट किया फिर से और उसके राइटेबल को क्लोज कर दिया। चेक करते हैं फिर से क्या होता है।
इस बार वेलकम ये मैसेज दिया, फाइल किया सेव। इस बार A B C dot T X T file को मैंने सेव कर दिया। रिफ्रेश रिप्लेस करने के लिए पूछ रहा है, मैंने कर दिया। एक्चुअली मैं टाइप एरर दे रहा है और ये टाइप एरर क्यों दे रहा है, कोई नहीं, एक काम करते हैं, हम लोग एक्सेप्ट कराने का ही पार्ट लिख देते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर एक टेक्निकल पार्ट और लिखना पड़ेगा, मुझे लगता है कि ज़्यादा अच्छा होगा। अगर मैं यहाँ पर ये एरर आ रही कि समझ में नहीं आ रहा है कि डेटा क्या सेव करने जा रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, यहीं पर बता देता हूँ कि कैसे क्या सेव करना है। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि सो सेव किसको करे, क्या एक्सेप्ट करे, ये देख लेते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया, एक पार्ट और जोड़ देते हैं इसमें, और वो ये है कि मैं बता देता हूँ कि फाइल टाइप में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो फाइल टाइप्स को मैं यहाँ डिसाइड कर देता हूँ। और टाइप डिसाइड करते समय टाइप डिसाइड करते समय यहाँ पर लिख देता हूँ कि सबसे पहले क्या करेंगे, टाइप डिसाइड करते समय यहाँ पर कोलन लगाया और ये मैंने यहाँ पर क्या किया, टाइप लिखा, और उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या कर लिया, बोला एक्सेप्ट। एक्सेप्ट क्या करो, एक्सेप्ट करो, ओके, यहाँ पर भी कर्ली ब्रेस लगा देते हैं और ये चीज़ यहाँ डाल देते हैं। एक्सेप्ट क्या क्या करना है फाइल को, कौन सी फाइल सेव करते समय एक्सेप्ट करना है, accept colon and then curly brace यहाँ पे, और मैंने बोला कि टेक्स्ट सिंगल कोट में लिख देता हूँ टेक्स्ट, यानी किस फाइल को एक्सेप्ट करेगा, text slash plain, text dot plain colon, and मैं यहाँ पर बताऊँगा टाइप। तो मैंने यहाँ लिख दिया सिंगल कोट में डॉट टी एक्स टी फाइल, ठीक है। ये मैंने बोला कि इस फाइल को एक्सेप्ट करो, क्लियर। यानी जब ओपन होगा तो किस फाइल को एक्सेप्ट करना है, इस फाइल को एक्सेप्ट करना है, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या हुआ कि हमने यहाँ पर लिख दिया सो पिकर फाइल, टाइप्स लिखा और टाइप्स में मैंने लिख दिया एक्सेप्ट। क्या एक्सेप्ट करे, टेक्स्ट या प्लेन फाइल को एक्सेप्ट करे, और जिसका एक्सटेंशन क्या हो, डॉट टी एक्स टी फाइल हो। और इसको मैंने यहाँ पर क्या किया, इस वाले को यहाँ पर बंद किया, क्लोज किया, इस वाले को मैंने यहाँ पर क्लोज किया, ये वाला कंटेंट यहाँ पर क्लोज हुआ। इसके बाद ये जो कर्ली ब्रेस लगा था उसको यहाँ पर बंद किया और ये फंक्शन बंद हुआ। यानी ये जो लाइन थी वो एग्जैक्टली यहाँ से आकर के यहाँ पर एंड हो रही है। इसका मतलब मैंने सो फाइल पिकर के अंदर ये बता दिया किस तरीके की फाइल बननी चाहिए, कौन सी फाइल को एक्सेप्ट करना है, यानी जब ये डेटा बनाएंगे तो किस फाइल को एक्सेप्ट करना है, ठीक है ना। चलिए अब हुआ क्या, ये डेटा हमारा बन चुका है। एक काम करते हैं, इसको हम रन करा के देख लेते हैं और यहाँ से देखते हैं कि कैसे रन होगा। तो देखिए ज़रा, पेज मैंने रिफ्रेश किया और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ welcome in programmersbhava, चैनल, ठीक है, ये हमने यहाँ पे क्लिक किया। अब आप इस डेटा को अगर सेव करते हैं, चलिए देखते हैं, तो देखना ये है कि आप यहाँ पर देखिए कि अपने आप ही बता रहा है save as type dot T X T dot text, यानी मैंने पहले ही बता दी कि ये एक्सेप्ट करना है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ए बी सी अगर मैं फाइल का नाम देता हूँ और मैं सीधे लिख देता हूँ तो भी बिना एक्सटेंशन दिए हुए ये फाइल अपने आप सेव हो जाएगी। और आप यहाँ डेस्कटॉप पर जाके देखिएगा तो ये डेस्कटॉप पर एक फाइल बन चुकी है A B C dot T X T. इस फाइल को ओपन करते हैं तो डेटा हमें वही मिलेगा जो हमने यहाँ पर लिखा था, welcome in programmersbhava channel, ठीक है, मिल गया। अब एक काम करते हैं, अगर ये मिल रहा है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इस फाइल को ओपन करता हूँ। तो पेज को मैंने पहले रिफ्रेश कर दिया जिससे कंटेंट डिलीट हो जाए, और मैंने क्या किया, ओपन पे जाते हैं और ओपन पे जाने के बाद डेस्कटॉप पर ही इस फाइल को A B C dot T X T file को ओपन करते हैं। तो ये देखिए डेटा हमारा डिस्प्ले भी हो गया, यानी ओपन भी हो गया, सेव भी हो गया। अब एक काम ये करते हैं कि मान लो मैं चाहता हूँ कि ये टेक्स्ट फाइल के अलावा HTML फाइल भी एक्सेप्ट करे, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि पेज रिफ्रेश करना पड़ रहा है, तो एक काम करते हैं कि हम यहाँ पर एक क्लियर बटन भी बना देते हैं। क्लियर बटन क्या होगा, यहाँ पर ये जो बटन बना हुआ है इसी तरीके से हम क्लियर बटन बना देंगे। और मैं क्या बोलने वाला हूँ यहाँ पे कि इसको नाम रख देता हूँ क्लियर ऑल, ये बटन है। और मैं ये चाहता हूँ कि जब मैं क्लिक करूँ तो ये जो टेक्स्ट एरिया है ये क्लियर हो जाता है। इसका नाम क्या है, कंटेंट्स, कंटेंट्स डॉट, अगर मैं यहाँ लगा के सीधे यहीं लिख दूँ वैल्यू इज इक्वल टू क्या, सिंगल कोट में ब्लैंक, तो मेरा डेटा क्या हो जाना चाहिए, क्लियर होना जाना चाहिए। एक काम करते हैं, देख लेते हैं, बटन तो बन गया। अब मैंने यहाँ पर कुछ लिखा, जैसे सपोज करो मैंने फाइल को ओपन किया और इसी फाइल को ओपन कर लेते हैं, देखिए कंटेंट आ गया। और मैं यहाँ पर जब क्लिक करूँगा तो ये देखिए एक बार में क्लियर भी हो जाएगा। और दूसरा एक काम ये करते हैं कि इसको ऑटो फोकस कर देता हूँ। ऑटो फोकस, ऑटो फोकस करने से कर्सर पहले ही उसके ऊपर रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट, क्योंकि हमें क्लिक करने पे जाना पड़ रहा है। दूसरा चीज़ ये कि यहाँ पर एक प्लेस होल्डर भी लगा देते हैं, प्लेस होल्डर और write text and save, write some text, some text, ठीक है, ये मैसेज मैंने दे दिया। तो ये क्या होगा, ये प्लेस होल्डर के रूप में रहेगा और कर्सर बाय डिफॉल्ट यहाँ रहेगा। अब मैं इसको क्लिक भी करूँगा तो कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि ये तो क्लियर है ही ऑलरेडी। मैं यहाँ पर जब लिखूँगा हेलो, ये मैंने यहाँ पर लिखा हेलो, और जब मैं इसको क्लिक करूँगा तो ये हो जाए क्लियर हो जाएगा और ये कर्सर हमारा यहीं पर रहेगा। तो write something, write some text ये लिख करके आ गया। तो ये हमने तीन फाइल बना ली। अब एक काम ये करने वाले हैं कि मुझे इसमें एक चीज़ और ऐड होना है। मैं चाहता हूँ HTML का कोड भी मैं लिख सकूँ। अभी तो मैं क्या कर रहा हूँ, टेक्स्ट को लिख पा रहा हूँ, तो मैं यहीं पे क्या करूँगा, यहीं पे लिख दूंगा। देखो आपको मैं सिखा रहा हूँ कैसे कर सकते हैं। कॉमा लगाया मैंने, यहाँ लिखा और यहाँ पे लिख दिया कि टेक्स्ट ये प्लेन नहीं होगा, इस बार टेक्स्ट और HTML होगा, और जो यहाँ पर एक्सटेंशन होगा वो होगा डॉट HTML, ठीक है। अब इससे क्या होने वाला है, ये दोनों फाइल को एक्सेप्ट करेगा। कैसे, देखिए ज़रा पेज में रिफ्रेश करता हूँ और सेव पे जाऊँगा तो आप यहीं से समझ जाओगे कि मैं कहना क्या चाह रहा था। ये देखिए आपका टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के साथ HTML, text, S H T M L, E H T M L, S S T M सब आपके सामने आ रहा है, यानी हर तरीके की फाइल को आप सेव कर सकते हैं। चलिए भाई एक प्रोग्राम बनाते हैं HTML का।
देखिए यहाँ पे HTML मैंने ओपन किया, बॉडी ओपन किया, सीधे कर देते हैं, पूरा कोड नहीं लिखते, body and then HTML close किया और मैंने यहाँ पर लिख दिया एक एच वन टैग लगाया और यहाँ लिखा वेलकम इन programmersbhava, ठीक है। ये मैंने एच वन टैग को कर दिया क्लोज। आप देख सकते हैं एक फाइल हमारी यहाँ पर क्या हुई, बन गई है। अब जब मैं इस फाइल को सेव करूँगा तो देखिएगा ज़रा क्या होगा। फाइल सेव करने के लिए पूछेगा और मैंने इस फाइल का नाम रख दिया इंडेक्स डॉट HTML। तो मैं यहाँ पर इंडेक्स डॉट HTML लगा दे रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। अब डेस्कटॉप मैंने किया सेव। अब आप देख सकते हैं अगर मैं इसको नीचे जाता हूँ तो यहाँ पर देखिए इंडेक्स डॉट HTML बन गई है। और अगर मैं इस फाइल को ओपन करता हूँ तो देखिएगा ज़रा ये मेरा डेटा HTML का प्ले हो रहा है, यानी रन हो रहा है। अब आप कोड देख सकते हैं, इसका वही कोड लिखा है जो हमने text editor पर लिखा था। तो आई होप आपको बात समझ में आ गई होगी कि HTML का भी कोड हम यहाँ से लिख सकते हैं, टेक्स्ट कोड भी लिख सकते हैं। और एक काम करते हैं, अगर मैं इसको क्लियर कर देता हूँ और मैं चाहता हूँ कि जो फाइल मैंने अभी ओपन करी थी उस ओपन फाइल को ओपन कर लें, तो ये रही इंडेक्स फाइल। अगर हम इसको ओपन करते हैं तो ये देखिए आपका कंटेंट यहाँ पे आ गया। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। ये था पूरा वीडियो कंप्लीट। अब आप इसमें क्या कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ये वीडियो अगर यहाँ तक बना दिया, अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे कंट्रोल बटन बना लीजिए। जैसे कि यहाँ पर आप स्पेस क्रिएट करिए, यहाँ पर कंट्रोल्स बना लीजिए, बोल्ड करने के लिए, इटैलिक करने के लिए, अंडरलाइन करने के लिए, फॉन्ट साइज को बढ़ाने घटाने का। तो मैं चाहता हूँ बोल्ड बटन पर क्लिक करूँ तो ये सारा सारा बोल्ड हो जाए। तो ये आप एक मिनी प्रोजेक्ट के रूप में बना सकते हैं और अपने रिज्यूम में अपडेट कर सकते हैं। तो अगर आपका ये बनता है तो एक बार डन जरूर लिखिएगा और मेरे उस पर कमेंट जरूर करिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और इसी तरह के कोई भी क्वेश्चन आपके मन में क्वेरीज हैं तो आप एक बार चेकआउट जरूर करिएगा, पूछेगा जरूर कि क्या है, क्या प्रॉब्लम है। अगर आपको कोई डाउट्स होते हैं तो आप जरूर पूछिएगा। ये था पूरा कंप्लीट कोड जो मैंने आपको अभी करके दिखाया, ठीक है। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए और एक बार अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। Thanks for watching.